नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं दीपंकर समद्दार, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसोसिएट। साथ ही साथ FAIDA एक ज़बरदस्त ऑर्गेनाइजेशन है जो finance advisory and idea development association, ये सारे शब्दों को मिलाकर बना हुआ है। इसका मतलब FINANCE भी है, एडवाइजरी भी है, आइडिया भी है, डेवलपमेंट भी है और ये एसोसिएशन भी है। और ये नेशनल एसोसिएशन है जिसके लिए आज हम लोग बात करने आए हैं। हमारे साथ में इस नेशनल एसोसिएशन के वाइस प्रेसिडेंट हैं जो हिमाचल प्रदेश से सी एन एल ग्रुप के राकेश पुरी जी हैं। राकेश पुरी जी, आपका स्वागत है हमारे सारे दर्शकों के साथ।
सर नमस्कार।
और मैं आपको बता दूं कि अवेयरनेस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, लोगों की जानकारी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और मैं इस चीज़ को इंस्पायर बहुत ज़्यादा करता हूं। तो FAIDA का फाउंडर और इंस्पिरेशन के रूप में मैंने प्रयास किया कि एक ऑर्गेनाइजेशन ऐसा बने जो कि बहुत सारे लोगों को फ़ायदा दे, लेकिन कैसे, इसके बारे में थोड़ा सा राकेश पुरी जी से जानते हैं। राकेश जी, थोड़ा सा फ़ायदे के बारे में हमारे चैनल के सब्सक्राइबर और व्यूअर लोगों को बताइए।
नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर FAIDA एक ऐसा है जो ऑल ओवर इंडिया जो FINANCE सेक्टर इंस्टीट्यूशन काम कर रहे हैं, ठीक है, उनको आगे बूस्टअप करने के लिए FAIDA जो है भाई इसमें आपका जगह जगह अपने सेमिनार लग कर रहा है, जैसे कि कोई कोलकाता में, दिल्ली, छत्तीसगढ़, चंडीगढ़, हिमाचल में, यानी कि ऐसा कोई भी कोना हमने नहीं देखा जहाँ पे फाउंडर दीपांकर समारता जी जो है अपनी FAIDA की सर्विस नहीं दे पा रहे हैं।
कहने का मतलब यह है कि FAIDA जो ऑर्गेनाइजेशन है वो सिर्फ और सिर्फ सिंगल पर्सन के लिए नहीं है, क्योंकि ये जो फील्ड है बहुत ज़्यादा डरा हुआ फील्ड है। लोग जब FINANCE फील्ड में आते हैं, जब राकेश जी भी हमसे जुड़े थे तो उस समय भी इनके बहुत सारे सवाल थे और सवाल के साथ में लोग कंप्लायंसेस के आगे बढ़ नहीं पाते, ग्रोथ के बारे में सोच नहीं पाते, आइडिया बहुत दूर की बात हो जाती है, वो केवल एडवाइजरी तक रह जाते हैं। इसीलिए जो FINANCE है उस सेक्टर में एडवाइजरी को तो सबसे पहले हमने रखा ही रखा, लेकिन उसके बाद आइडिया और डेवलपमेंट को हम लोगों ने जोर दिया, जिसमें राकेश जी जो हैं वो अपने रीजन में, मतलब हिमाचल प्रदेश में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और टीम लेकर चल रहे हैं। राकेश जी, FAIDA से आपको क्या फ़ायदा हुआ ये बताते हैं।
सर जब से मैं FAIDA से जुड़ा हूँ तब से लेके आज तक हमारे स्टाफ को जो आपके द्वारा ट्रेनिंग दी गई FAIDA से, मोटिवेशन स्पीच हुई, कोई एनीथिंग जैसे कोई प्रॉब्लम्स हो, हमने ये नहीं देखा आज से डेढ़ एक साल हमें इस FAIDA से जुड़े हुए हुए तो हमारी संस्था को कोई प्रॉब्लम आई हो इससे।
कहने का मतलब यह है कि कॉन्फिडेंस लेवल इंक्रीज हो रहा है और ये सिर्फ और सिर्फ मेरे कारण नहीं हो रहा है। मैं आप लोगों को बता दूं FAIDA ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से कि ये तो वाइस प्रेसिडेंट है, लेकिन इनकी पूरी बॉडी है, प्रोमोटर्स का पूरा एक ग्रुप है जो कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के जैसे काम करता है और ये सब मिलकर पॉलिसीज डिसाइड करते हैं, ये सब मिलकर ये डिसाइड करते हैं कि नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा। कोई भी अगर व्यक्ति FINANCE का बिजनेस कर रहा है, परेशान है और वो सही काम करना चाहता है, तो उसको मैक्सिमम सपोर्ट देने के लिए केवल दीपंकर समद्दार की ज़रूरत नहीं है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके अंदर में ऑलरेडी दूसरों को हेल्प करने का जज्बा फ़ायदा के जरिए आ चुका है, और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जहां पर खुद एक मेंबर दूसरे के जगह पर पहुंचकर उनके बिजनेस में प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व कर रहा है। ये जज्बा नॉर्मली देखना मिलता नहीं है राकेश जी। फ़ायदा आप सबका कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाला है, फ़ायदा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने का प्रयास करने वाला है, ताकि कहीं पर भी कोई भी डिपार्टमेंट हो, कहीं पर भी कोई भी डिस्कशन हो, उस जगह पर फ़ायदा के जितने भी प्रमोटर है, न सिर्फ प्रमोटर, वहाँ के सारे मेंबर्स जुड़कर रिप्रेजेंटेशन पहुँचा सके। For example N D H four का प्रॉपरली रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, एन डी एच फोर का रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, लेकिन हर कोई एकजुट है नहीं राकेश जी, तो फिर होगा कैसे? अभी हम लोगों ने इनिशिएटिव लेकर एक पाँच छः केसेस फाइल किए हैं। अब वो कुछ फाइल हो गए हैं, कुछ फाइल होने के प्रोसेस में, और बहुत तेज़ी से इस पे काम हो रहा है, लेकिन मेंबर्स को और ज़्यादा अवेयर होना पड़ेगा और आना पड़ेगा। एक और बात है, MICROFINANCE में बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स इंटरनली आती है, एक्सटर्नली नहीं। इंटरनली क्या आती है, रीजनल डायरेक्टर बोलता है किसको, जो registrar of companies ministry of corporate affair को, कि भैया ये जो MICROFINANCE वाले हैं वो प्रॉपर ठीक से कंप्लायंस नहीं करते हैं, उनको आगे MICROFINANCE का ऑब्जेक्ट ना दिया जाए, नाम भी ना दिया जाए। ये क्यों बोल रही है? क्योंकि अवेयरनेस FINANCE business वाले को कम है। कोई डिपॉजिट लेना शुरू कर देता है अनसिक्योर्ड लोन में, कोई जो सिक्योर्ड है वहां पे अनसिक्योर्ड देने लग जाता है, कंप्लायंस उन लोग बराबर करते नहीं है। एक आदमी एक जिले में अगर डिफॉल्टर होता है राकेश जी, फिर क्या होगा दूसरे लोगों का?
दूसरे लोगों को नेगेटिविटी फैलती है सर।
नेगेटिविटी फैलेगी और साथ ही साथ में ये व्यापार ही गलत हो जाने वाला है। मतलब एक बेईमान तो सब बेईमान, ऐसा फीलिंग होने वाला है, क्योंकि काम करने वाले वहीं पर हैं, एक सही एक गलत, लेकिन अभी तक वो सही है और ये अभी गलत हो गया, तो फिर किसी को गलत होने का कोई ज़रूरत क्यों है? क्योंकि मैंने और मेरे मेंबर्स ने जिन लोगों से भी बात की है उनका ये कहना है कि भैया हम कंसल्टेंट को पैसा दिए हैं, हम कंसल्टेंट के ऊपर सारा चीज़ छोड़ें, हमने दूसरे के ऊपर विश्वास किया, उसके बाद भी हमारा काम नहीं हुआ। तो फिर हम ये कहते हैं कि अगर आप हमसे, हमारी टीम से, हमारे फ़ायदे से जुड़ते हो तो फिर आप एक रीजनेबल कॉस्ट में हंड्रेड परसेंट सही कंप्लायंसेस करोगे तो कौन सा डिपार्टमेंट आपको परेशान कर पाएगा राकेश जी?
कोई नहीं सर, मेरे को नहीं लगता कोई भी।
नहीं कर सकता। और पहली बात ये कि आप सही हो, दूसरी बात ये कि बहुत सारे सही लोग मिलकर एक जगह पर है, यही तो फ़ायदा है। फ़ायदा आपको सिर्फ जोड़ेगा नहीं, आपको आगे भी बढ़ाने वाला है। और यहाँ ग्रोथ के लिए क्या करने वाले हैं हम लोग? ग्रोथ के लिए हम लोग बहुत सारे ट्रेनिंग के मॉड्यूल जो स्पेशली एम्प्लॉयज़ के लिए अलग से हैं, जो ओनर्स के लिए अलग से हैं, उसके अलावा ग्रोथ से रिलेटेड, ब्रांडिंग से रिलेटेड, एम्प्लॉय के एच आर से रिलेटेड, हर चीज़ से रिलेटेड सेपरेट मॉड्यूल्स लेकर आने वाले हैं। फ़ायदा बहुत फ़ायदा करने वाला है। आप अभी तक अगर अभी जुड़े नहीं हो तो जुड़ने के बारे में एक बार विचार ज़रूर करिएगा। आप कुछ फाइनली बोलना चाहते हैं राकेश जी तो बता दीजिए।
सर मैं क्या बोलूँ, जैसे जब से फ़ायदा से जुड़े हमें फ़ायदा ही फ़ायदा है,
<laughs> तो फिर हमारा है वायदा, मिलेगा आपको फ़ायदा।
फ़ायदा।
धन्यवाद, आपका दिन ज़बरदस्त और शुभ हो।